Hello guys, welcome back my channel. आपका स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। मैं आज आपको यह बताऊंगा कि आखिर ऐसी कौन सी बुक है जिनको पढ़ करके आप अपनी मेहनत को साकार कर सकते हैं, अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। ऐसा कौन सा प्रकाशन है जो बेस्ट है जिसे पढ़ करके, तैयारी करके आप अपना टीजीटी हो चाहे पीजीटी हो उसका एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मेरे कुछ ऐसे भाई हैं, कुछ बहनें हैं जो मुझे कमेंट करते हैं, पूछते हैं कि सर ऐसी बुक बताइए जो बेस्ट हो और जिसे पढ़कर हम एक बार में ही अपना सिलेक्शन ले लें। तो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दोस्तों, ये जो विचार है आपके मन में, ये जो आपने मानसिकता बनाई हुई है कि एक बुक पढ़ करके या एक गाइड पढ़ करके हम अपना सिलेक्शन पा सकते हैं, तो इस चीज को आपको दिमाग से निकालना होगा। बात कड़वी है लेकिन सच है, चाहे आपको बुरी लगे चाहे अच्छी लगे। मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि फ्रेंड, एक बुक पढ़कर या गाइड पढ़कर आप अपना सिलेक्शन नहीं पा सकते। यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, आपके सिलेबस कंप्लीट हैं, आपने एमसीक्यूज लगाए हैं, आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आते हैं, टेन ईयर के क्वेश्चन आप पेपर लगाए हैं, तो आपके चांसेस हैं सिलेक्शन होने के। यदि आप ये सोच रहे हैं कि एक बुक पढ़ करके हम कामयाबी ले लेंगे, देखिए इससे बड़ी मूर्खता आप ना करें। अब मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आप ऐसा क्या पढ़ें जो आप सिलेक्ट हो जाए। इस बात को ध्यान से सुनना, बड़ा ही समाधान आपको मैं बताना जा रहा हूं। देखिए, आपने, आप चाहे टीजीटी से हो या पीजीटी से हो, आपने ग्रेजुएशन तो कर रखी होगी, और जो लोग पीजीटी करने वाले हैं उन्होंने एमए भी कर रखी होगी। तो मेरे प्यारे मित्रों, सबसे पहले आप अपनी ग्रेजुएशन की नोट्स जो होते हैं, जो बुक होती हैं, उनको अपने पास सुरक्षित रख लें।
ठीक है? और उनसे बेहतर कोई भी आपके पास पाठ्यक्रम नहीं होगा। उनसे बेस्ट आपके पास नोट्स नहीं होंगे। उनसे बेस्ट बुक आपके पास नहीं होगी। तो आप उन बुकों को पढ़ करके, अच्छी तरह तैयारी करके अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। पहली चीज़ खत्म। दूसरी बात, यदि आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है दस साल के तो आप बहुत ही मतलब ये मान के चलो आपके चांसेस हैं सिलेक्ट होने के। क्योंकि ये जो क्वेश्चन पेपर है, ये हमें यह बताते हैं कि क्वेश्चन पेपर जो आ रहा है, जब क्वेश्चन जो आ रहा है, वो किस चैप्टर से आ रहा है, किस टॉपिक से आ रहा है, किस यूनिट से आ रहा है। तो आप इसको एनालाइज करके अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। ठीक है? तीसरी बात, यदि आप हो सके तो एमसीक्यूज लगाएँ। जितने हो सके एमसीक्यूज लगाएँ, ये आपके लिए बहुत ही इफिशियंट है, बहुत ही लाभकारी है। ठीक है? ये है आपकी तीन चीज़, तीन कार्यशैलियाँ, तीन प्रोसेस जिसे पार करके आप अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सिलेक्ट ही हो जाएँगे या आपका, या आप टॉपर बन जाएँगे, लेकिन इतना कह रहा हूँ कि जब आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको वो खुशी महसूस होगी। ऐसा लगेगा कि पेपर मैंने ही बनाया। ठीक है? मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, कोई भी गाइड, कोई भी पर्टिकुलर बुक पढ़कर आप अपना सिलेक्शन नहीं पा सकते जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। दूसरी बात, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि हम सिर्फ़ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा लेंगे, उनकी तैयारी कर लेंगे और हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। देखिए, जब तक इन तीन प्रोसेस से आप नहीं गुजरोगे जो मैं आपको बताई है, कौन कौन सी? सबसे पहले आपकी आती है बुक्स, जो अपने यूजी में या पीजी में ली है। दूसरी प्रोसेस आती है आपकी पीवाईक्यू, यानी previous year question paper ten year की। तीसरी प्रोसेस आती है फ्रेंड्स आपके एमसीक्यूज। इन तीन प्रोसेस आप गुजरते हैं तो आप अपना सिलेक्शन पा सकते हैं। 95 परसेंट चांस है आप अपना सिलेक्शन उस विषय में या उस भर्ती में पा लेंगे।
आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो आप इन पुरानी वीडियो को छोड़ दें जो आपके बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं, गाइड पढ़ करके आप तैयारी कर रहे हैं या एक बुक पढ़ ली, ये चीज़ स्कूलों में होती थी। लेकिन अब जो एग्ज़ाम होता है, बोर्ड द्वारा एग्ज़ाम कराया जाता है, उसमें बहुत लोग पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। तो ऐसा ना सोचें कि आप गाइड पढ़कर अपना सिलेक्शन पालेंगे। तो जो मैंने आपको प्रोसेस बताई है उस पर अमल करें, मैं विश्वास दिलाता हूँ आपके सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस बढ़ जाएंगे। I hope यदि ये जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.